दोस्तों, अगर आपके चेहरे पर 10 साल पुराने झाइयाँ होंगे ना, तब भी इस रेमेडी को लगाने के बाद आपकी झाइयाँ बिल्कुल गायब हो जाएंगी। और यकीन मानिए आपके आसपास वाले लोग भी आपसे पूछने लगेंगे कि ऐसा आपने क्या किया कि आपकी सारी झाइयाँ, पिगमेंटेशन गायब हो गई। और गर्मी में दोस्तों स्किन से जुड़ी काफ़ी सारी समस्याएं हो जाती है, जैसे कि अगर आपके चेहरे पर पहले से झाइयाँ हैं तो गर्मी में वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगती है। तो आज की जो रेमेडी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा ज़रूर देखें। इसको कैसे लगाना है, कब लगाना है, सारी डिटेल्स बताऊंगी दोस्तों। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। दोस्तों ये जो रेमेडी है, ये जो ट्रिक मैं आपको बता रही हूँ ना, ये ट्रिक को अगर आप यूज़ कर लेते तो बहुत ही तेज़ी से झाइयाँ आपकी कम हो जाएंगी। यकीन मानिए, करके देखिएगा, बहुत ही कारगर है। जैसे कि आप देख रहे हैं, सबसे यहाँ पर इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है, हमारा हीरो इंग्रेडिएंट, वो है कपूर। ये वही जो हम पूजा घर में इस्तेमाल करते हैं, वही कपूर मैंने यहाँ पर लिया है। शायद ये बहुत कम लोग जानते होंगे कि कपूर जो है हमारे स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। खास करके हमारे चेहरे पर से झाइयों को मिटाने में कपूर से अच्छी चीज़ तो कोई हो ही नहीं सकती। यहाँ पर देखिए, ज़्यादा नहीं, एक कपूर का ही हमें आ, काम लगने वाला है। तो यहाँ पर देखिए, इस तरीके से मसलने से ना पाउडर टाइप का ये कपूर बन जाता है काफ़ी आसानी से। तो एक कपूर को मैंने यहाँ पे पाउडर फॉर्म में कर दिया है और जो अगली चीज़ हम इसमें मिलाएंगे वो है कोकोनट ऑयल, यानी कि नारियल का तेल। बिल्कुल थोड़ा सा यहाँ पर मैंने नारियल का तेल डाला है, ज़्यादा भी नहीं डालेंगे क्योंकि क्या होता है ना, फिर ये एकदम लिक्विड ही हो जाएगा, वैसे हमें नहीं चाहिए। थोड़ा सा ही बिल्कुल एक चौथाई चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर नारियल का तेल मिलाया है। देखिए कपूर के साथ में अच्छे से नारियल तेल अब मिक्स हो चुका है। आप चाहे तो ना ज़्यादा बना करके इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसको बनाइए छोटे से कंटेनर में, आप इसको महीने भर का स्टोर कर, बना करके स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो बहुत ही आसान तरीके से देखिए बन गया है। और रेमेडी कैसे लगाना है, कब लगाना है, सारी डिटेल्स मैं आपको आगे बताऊंगी। तब तक आप मुझे कमेंट करके ये बताइए कि आप मेरी इस वीडियो को दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं, आपका नाम, आपकी जगह का नाम, ताकि अगली वीडियो में मैं अपनी वीडियो देखने के लिए आपको thanks कह सकूँ। साथ ही मुझे ये भी पता लगे कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ तक लोग देखना पसंद कर रहे हैं। नारियल तेल अगर आपके पास वर्जिन कोकोनट ऑयल है तब तो और भी इसका रिजल्ट फास्ट आपको मिलेगा दोस्तों। वर्जिन कोकोनट ऑयल है तो वो इसमें मिलाइए, नहीं है तो आप नॉर्मल जो यहाँ पर पैराशूट का हमने तेल लिया है ना नारियल वाला, वो आप ले सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, इस रेमेडी को हमें कब लगाना है, कैसे लगाना है, तो रात में सोने से पहले आपको इस रेमेडी को अपने चेहरे पर लगाना है। झाइयाँ जो है ज़्यादातर इस तरीके से ना चीक्स पर होती है, नाक पर होती है, माथे पर होती है, तो ऐसे में उस उस एरिया में भी आप इस रेमेडी को लगा सकते हैं, या फिर आप चाहें तो पूरे एरिया में भी लगा सकते हैं, पूरे फेस पर लगा सकते हैं। रात में अक्सर लोग नाइट क्रीम लगाते हैं, तो नाइट क्रीम लगाने से के जगह पर आपको इस रेमेडी को लगाना है। पूरे चेहरे पर मैं डॉट डॉट करके लगा रही हूँ। उसके बाद आप अच्छे से इसको मालिश करते हुए लगाएंगे, तब तक करेंगे जब तक कि तेल अच्छे से हमारे चेहरे पर एब्जॉर्ब नहीं हो जाता। ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से रगड़ना नहीं है आपको, बिल्कुल देखिए इस तरीके से हल्के हाथों से ही आपको मसाज देनी है। कम से कम दो से तीन मिनट तक अच्छे से मसाज कीजिए। तेल देखिए बहुत ही तेज़ी से स्किन में एब्जॉर्ब हो रहा है। एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि इस रेमेडी को लगाने के पहले भी आपको कोई नाइट क्रीम मॉइस्चराइज़र नहीं लगाना है और इस क्रीम को, इस रेमेडी को लगाने के बाद भी आपको कोई मॉइस्चराइज़र या कोई नाइट क्रीम लगाने की, लगाना नहीं है। बिल्कुल आराम आराम से आपको इस तरीके से जहाँ पर झाइयाँ हैं ना, वहाँ पर ज़्यादा ज़्यादा करके आप इससे मसाज कीजिए। इसको लगाने के बाद आपको फेस नहीं धोना है, फेस इस पर इसको रात भर अपने चेहरे पर आपको लगे रहने देना है। दोस्तों आप लगा कर देखिएगा, अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा झाइयाँ होंगी ना, तब भी वो धीरे धीरे करके हल्के होते हुए आपको नज़र आएंगे। झाइयाँ बहुत ज़िद्दी होती है दोस्तों, जित चाहे कितने भी आप महंगे से महंगे क्रीम लगाएं, सीरम लगाएं, वो जल्दी जाती नहीं है। लेकिन दोस्तों इस वाली रेमेडी को एक बार इस्तेमाल करके देखिए, कम से कम आप 15 से 20 दिन तक लगा कर देखिए, गारंटी देती दोस्तों कि आपके जो झाइयाँ है ना वो हल्के हल्के होते हुए आपको नज़र आएंगे। बस आपको इसको लगाना है और सो जाना है। अगर गर्मी का मौसम है, अगर आपको लगे कि आपके स्किन में बहुत ज़्यादा आपको ऑयल लग रहा है, वैसे चिपचिपापन बिल्कुल भी नहीं लगेगा, लेकिन अगर आपको लग रहा है ना तो आप क्या कीजिए, एक टिश्यू पेपर ले लीजिए और आपको पोंछना नहीं है, टैप टैप करते हुए जो एक्सेस ऑयल आपको लग रहा होगा ना, बस आपको वो निकालना है। ना आपको फेस को वॉश करना है, ना इसको पूरी तरीके से पोंछना है। देखिए बिल्कुल टैप टैप करते हुए जो ऊपर ऊपर का जो एक्सेस ऑयल है केवल वो मैं यहाँ पर निकाल रही हूँ। और बस उसके बाद आपको सो जाना है। रात भर इसको अपने चेहरे पर काम करने दीजिए, नेक्स्ट डे मॉर्निंग वॉश कर लीजिए। तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।